हेलो, नमस्कार, स्वागत है आपके अपने channel cook together W Savita में। आप सबसे छोटी सी रिक्वेस्ट है, छोटी सी वीडियो है, वीडियो पूरा देखें प्लीज़। जिन्होंने चैनल को सब्सक्राइब करके रखा है उनका बहुत बहुत धन्यवाद, और जिन्होंने नहीं किया चैनल सब्सक्राइब प्लीज़ कर लें और साथ साथ बेल आइकन को भी प्रेस कर दें, जिससे मेरी आने वाली सभी वीडियो के नोटिफिकेशन आपको सबसे पहले मिले। तो दोस्तों, मैं आपके साथ शेयर कर रही हूँ व्रत में खाने वाले आलू की रेसिपी, चटपटे आलू की रेसिपी, जो बिल्कुल अलग और टेस्टी बन करके तैयार होगी। तो यहाँ पे देखिए, मैंने ले लिया है अपनी ज़रूरत के अनुसार आलू। आलू को सबसे पहले हमको छील लेना है इस तरीके से। सभी आलूओं को इस तरीके से छील लेंगे और साथ ही मैंने बगल में पानी रखा है, साफ पानी। आलू को छीलते जाएंगे और पानी के अंदर डालते जाएंगे, जिससे हमारे आलू काले ना पड़े। सभी आलूओं को छील करके पानी के अंदर डाल दे रही हूँ मैं, और फिर इसके बाद इसको अच्छे से धो लूँगी। यहाँ पे देखिए, सभी आलूओं को मैंने अच्छे से धो लिया है और फिर इसको दो टुकड़ों में काट लेंगे इस तरीके से। अगर आपके आलू ज़्यादा बड़े हैं तो आप इसको तीन टुकड़ों में कर लीजिए। सभी आलूओं को इस तरीके से काट लिया है और फिर यहाँ पे गैस पे मैंने पहले से ही गर्म पानी होने के लिए रख दिया था और ये पानी अच्छा गर्म हो चुका है। और फिर इसमें डाल देंगे अपने सभी आलूओं को, डाल करके ढक देंगे। पाँच से सात मिनट में ये आलू बहुत ही अच्छी तरीके से उबल जाएंगे। तो दोस्तों, अगर रेसिपी आपको अच्छी लगे तो वीडियो को लाइक ज़रूर करिएगा और कमेंट करके ज़रूर बताइएगा कि आप मेरी ये रेसिपी वीडियो कहाँ से देख रहे हैं। बीच में मैंने चेक किया था और फाइनली आप सबको ये मैं ढक्कन हटा के दिखा रही हूँ। अब ये आलू बहुत ही अच्छी तरीके से उबल चुके हैं। ये देखिए, मैंने चेक किया और ये चाकू बहुत ही आराम से अंदर आलूओं के चला गया। आलू उबल चुके हैं। अब इसको पानी से बाहर निकाल लेंगे, छान लेंगे।
सारे आलूओं को इसी तरीके से निकाल लेना है पानी से बाहर और इसको रख देंगे ठंडा होने के लिए। ठंडा होने के बाद इसको दो से तीन टुकड़ों में इस तरीके से काट लेंगे। तो दोस्तों, मैं शेयर कर रही हूँ आप सबके साथ व्रत में खाए जाने वाले चटपटे मूंगफली आलू की रेसिपी। शायद ही आप लोगों ने इस तरीके से आलू बना करके खाया होगा, mungfali wale aloo, जो बहुत ही अच्छे और टेस्टी बनते हैं। सारे आलू कट गए हैं। अब आ जाते हैं गैस के पास। कढ़ाई के अंदर डाल देंगे एक से दो चम्मच देसी घी। आप चाहे तो रिफाइन भी डाल सकते हैं। और यहाँ पे मैंने करीबन एक छोटी कटोरी मूंगफली डाल दिया है और ये क्लिप मुझसे मिस हो गई थी। मूंगफली जैसे ही फ्राई हो जाएंगे उसमें चिटकन की आवाज़ आने लगेगी और थोड़ा सा रंग भी चेंज हो जाएगा, तो इसको साइड कर लेंगे। इसके बाद डाल देंगे एक छोटा चम्मच जीरा और तीन से चार हरी मिर्ची, जितना आप तीखा पसंद करते हैं। मिर्ची डाल करके थोड़ा सा फ्राई कर लेंगे। जब मिर्ची और जीरा सब आपस में अच्छी तरह से फ्राई हो जाए, उसके बाद अपने कटे उबले हुए आलूओं को डाल देंगे और डाल करके पाँच से छः मिनट अच्छे से भून लेंगे चला चला कर, जिससे हमारे आलू एकदम सौंधे सौंधे हो जाएंगे और खाने में बहुत ही ज़्यादा टेस्टी लगेंगे। और फिर डाल देंगे खूब सारा हरा धनिया और एक से डेढ़ चम्मच कुटी हुई काली मिर्ची। आप इसमें नींबू वगैरह भी डाल सकते हैं, लेकिन मैंने नहीं डाला है, ये ऑप्शनल है टोटल। और फिर इसके बाद डाल देंगे व्रत में खाए जाने वाला नमक, सेंधा नमक, फलाहारी का नमक टेस्ट के अकॉर्डिंग। फिर डाल करके इसको दो से तीन मिनट अच्छे से भून लेंगे। बस लीजिए, तैयार है हमारा व्रत में खाए जाने वाला मूंगफली आलू की ये रेसिपी। अब यहाँ पे मैंने परोस दिया है इसको। अब इसे आप चाहें दही के साथ खाएं या तो फिर ऐसे ही खाएं। ये ऐसे ही खाने में बहुत ही ज़्यादा स्वादिष्ट लग रहा था। तो दोस्तों, अच्छा खाएं, खुश रहें, तंदुरुस्त रहें। फिर मैं मिलूँगी एक ऐसी ही नई रेसिपी वीडियो के साथ। तब तक के लिए बाय बाय। अपना और अपनी फैमिली का ध्यान रखिए। हैप्पी नवरात्रि, जय माता दी।